नमस्कार दोस्तों, Entrepreneurs Guide में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम See You at the Top पुक समरी शेयर कर रहे हैं जिनमें जिग जिगलर ने सफलता हासिल करने के 6 स्टेप्स बताए हैं। जिसमें उन्होंने बताया है कि Positive Self Image का क्या मैत्व होता है और किस तरह हम अपनी एक Positive Self Image बना सकते हैं। आज से अपने Attitude को बहतर बनाया जाए। अगर आप इस चैनल पर नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए। तो आएए शुरू करते हैं See You at the Top First Self Image जादतर लोगों ने अपनी खुद की Image को ही खराब बनाई हुई है। क्योंकि समाज हमेशा लोगों को Negative बाते सिखाता है और Negativity फैलाता है। जब हमने खुद की Image ही खराब बनाई हुई है तो हम दूसरों को क्या सिखाएंगे। लेखक, जिक, जिगलर ने हमें खुद की Image को Positive बनाने के बहुत से तरीके बताए हैं। मैं आपको उन्हीं में से सबसे जरूरी तरीके बताऊंगी। खुद की अच्छी Image बनाने के लिए आपके अंदर Self Confidence और इमानदारी जैसी Positivity होनी चाहिए। अगर आपमें यह गुन नहीं है तो आपको यह सब गुन अपने अंदर विक्सित कर लेने चाहिए। आप बहार से लोगों को जैसे नजर आते हैं उसका सीधा साधा संबन आपकी सोच और आपके विचारों से है। जिस तरह के विचार आप सोचते हैं और जिस तरह आप महसूस करते हैं उसी तरह आप समाज में उठते बैठते हैं। आप उसी तरह के कपड़े पहनते हैं और लोगों के साथ उसी तरह से वहवार करते हैं एक रिसर्च में पाया गया है कि जो करमचारी साफ सुथरे और अच्छे कपड़े पहनते हैं और खुद को अच्छी तरह से maintain रखते हैं वह काम भी दूसरों से बहतर करते हैं इसलिए अपनी image को सुधारने के लिए हमें अपने looks को भी सुधारना होगा खुद की image को सुधारने के लिए और positive बनाने के लिए आप इतिहास के सफल लोगों की कहानिया भी पढ़ सकते हैं इतिहास के सफल लोग जैसे की Henry Ford, Abraham Lincoln, Thomas Edison, Andrew, Conriggi जैसे महाल लोगों की कहानिया जब आप पढ़ेंगे तो आपके अंदर confidence भढ़ेगा और आपके जीवन में महनत करने और आगे भढ़ने की प्रेना मिलेगी अपनी image को बहतर बनाने के लिए आप कई और काम भी कर सकते हैं For example, आप कोई business शुरू कर सकते हैं या कोई ऐसा काम शुरू कर सकते हैं जिसमें आपको विश्वास हो कि आप उसे successfully कर लेंगे जब आप नया काम करने की कोशिश करते हैं और उसमें सफल होते हैं तो उससे आप में self confidence आता है और self confidence से आपकी खुद की image और भी positive बन जाती है इस तरह से अपनी image को सुधारने के लिए आपको लगातार ऐसे काम करने होंगे जिससे आपका self confidence भड़ता रहे सबसे जरूरी बात यह है कि self confidence कभी भी एक दिन में नहीं भड़ता और आपकी image कभी भी एक दिन में नहीं बनती इस तरह से लगातार self confidence भड़ाने वाले काम करके आप अपने image को बहतर बना सकते हैं और जीवन में सफलता हासिल कर सकते हैं आपको life में successful होने के लिए इस बात का दिहान रखना बहुत जरूरी है कि लोगों के साथ आपका relation कैसा है कुछ वर्ष पहले सो सफल लोगों पर research हिया गया जो खुद अपनी मेहनत से करोड़पती बने थे वह सब अलग-अलग जगे से थे और उनकी education और skills का level भी अलग-अलग था उन में से 70 लोग ऐसे थे जो ऐसी जगे के रहने वाले थे जहां 15,000 से भी कम population थी लेकिन उन सभी में एक चीज कॉमन थी और वो थी दूसरों में अच्छाई देखने की आदद वह सभी दूसरे लोगों में बुराई देखने की बजाए उनकी अच्छाईों को देखते थे वह बुरी conditions में भी अच्छाई देखते थे यह बात हमारे संबंदों में भी बहुत जरूरी है क्योंकि जैसा हम लोगों के बारे में सोचते हैं वैसा ही वैवार वैह हमारे साथ करते हैं आप जिस तरह से लोगों को देखते हैं और समझते हैं उनसे उसी तरह का वैवार करते हैं लोगों के साथ बहतर रिलेशन बनाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि आप उनके अंदर अच्छाईयों को देखे ना कि बुराईयों को सफल लोगों की यह विशेशता होती है कि वैं दूसरों के बुराईय नहीं करते अब आप सोचिए कि आप दूसरों को किस तरह से देखते हैं आप उनमें बुराई देखते हैं या अच्छाई देखते हैं अगर आप अभी तक दूसरों में बुराईया देखते रहे हैं तो आज से बुराईया देखना बंद करें और दूसरों में अच्छाईयां देखना शुरू कर दें हर वैक्ते के अंदर बहुत सारी capabilities होती है लेकिन कई बार लोगों को खुद ही इसके बारे में जानकारी नहीं होती इसलिए हम दूसरों को उनकी capabilities के बारे में बता सकते हैं सफल होने के लिए पहले आपको खुद की capabilities को जानना होगा और उसके बाद दूसरों से अच्छे relation बनाने के लिए आपको दूसरों की capabilities को पहचानना होगा ऐसा करने से आप दूसरों को encourage करेंगे और उसके साथ आपके relation बहतर बनेंगे जो आपको एक सफल इनसान बनाने में मदद करेंगे केवल दूसरे लोगों के साथ ही नहीं आपके फैमिली मेंबर्स के साथ भी आपके रिलेशन्स अच्छे होने चाहिए जिन लोगों के रिलेशन्स अपनी फैमिली के साथ खराब होते हैं वैं जादतर समय तनाव में रहते हैं क्योंकि उनके मन में अपनी फैमिली कु ले कर कोई ना कोई समस्या चलती रहती है और फैमिली की यही समस्याई उनकी सफलता में रुकावट पैदा करती हैं जादतर सफल लोगों के अपनी फैमिली के साथ बहुत अच्छे रिलेशन होते हैं और यही उनकी सफलता के एक बहुत बड़ा सच है फैमिली के लोगों के साथ अच्छे रिलेशन होने से बैक्ती अपना सारा ध्यान अपने काम पर लगाता है जिससे वह अच्छा काम करता है और सफलता हासिर करता है उच्चाईयों तक पहुँचने के लिए तीसरा कदम है अपने गोल्स को सेट करना दोस्तों इस कदम पर आपको सबसे जादा ध्यान देने की जरूरत होती है क्योंकि गलत गोल्स सेट करने से इनसान गलत दिशा में काम करता है और अंत में उसके हाथ केवल ऐस सफलता ही लगती है सफलता के शिकर तक पहुचने के लिए यह बहुत जरूरी है कि आप अपने लिए सही गोल्स सेट करें गोल्स सेट करने से पहले आपका गोल आपके मन में पूरी तरह से सपस्ट होना चाहिए आपको पता होना चाहिए कि आप लाइफ में क्या करना चाहते हैं जिन कामों में आपका इंटरस्ट है और जिने करने से आपको खुशी मिलती है आपको उन्हीं में से किसी काम को अपना गोल बनाना चाहिए क्योंकि ऐसे गोल्स के लिए आप पूरी तरह से स्पस्ट होते हैं किसी भी गोल्स को सेट करने के बाद आपको उसे हासिल करने के लिए पूरा प्लैन बनाना होगा क्योंकि बिना प्लैन के किसी भी गोल्स को हासिल नहीं किया जा सकता है उधारन के तोर पर Sir Edmond Hillary जो कि Mount Everest पर पहुंचने वाले सबसे पहले इंसान थे उन्होंने अपना गोल हासिल करने के लिए एक स्पस्ट प्लैन बनाया था दोस्तों ऐसा बिल्कुल नहीं है कि वह एक दिन अपने घर से बाहर गुमने निकले और अचानक उन्होंने अपने आपको माउंट एवरेस्ट पर पाया उन्होंने Mount Everest पर पहुँचने के लिए एक proper plan बनाया था और उनके अंदर वहां तक पहुँचने का उत्साह था उन्होंने हमें कुछ जरूरी बाते बताई हैं जो life में किसी भी goal को हासिल करने के लिए जरूरी है दोस्तों मैं आपको वह जरूरी बाते बताना चाहते हूँ फरस्ट आज आप जीवन में जहां भी हैं उस बात का record जरूर रखिए record रखने से आपको पता होगा कि आपने अपना सफर कहां से शुरू किया था और आप इस बात का भी अंदाजा लगा पाएंगे कि आपको कहा तक जाना है और उसके लिए आपको कितनी मेहनत करने होगी second अपने सभी goals को एक paper पर list बना कर लिखे paper पर यह भी लिखे कि कौन से goal को आप एक वर्ष में हासिल करेंगे और कौन से goals को कुछ महिनों में हासिल करेंगे और कौन से goals को कुछ हफतों में या कुछ ही दिनों में हासिल करेंगे ऐसा करने से आप अपने सभी goals के लिए टाइम सेट करेंगे third आपको अपने हर goal को सपस्ट करना होगा आप ऐसे नहीं लिख सकते कि आप पैसा कमाना चाहते हैं आपको सबस्टता से सूचना होगा कि आप कितना पैसा कमाना चाहते हैं और कितने समय में कमाना चाहते हैं आपको ऐसा नहीं सूचना चाहिए कि आपको एक बड़ा गर बनाना है एक बड़ी गाड़ी खरीदनी है, आपको पेपर पर साफ साफ लिखना होगा कि आपको किस तरह का घर बनाना है और कौन सी जगे पर बनाना है, आपको किस कमपनी की गाड़ी खरीदनी है और उस गाड़ी का मोडल, रंग और उसी सभी खूबियां आपके मन में बिल्कुल सा काफ होने चाहिए तभी आप उन्हें पेपर पर लिखें फॉर्थ आपको लॉंग टर्म गोल्स सेट करने चाहिए उधारन के तोर पर एक साल में आप अपने बिजनस को कितना बढ़ाना चाहते हैं या एक साल में आप कितना धन कमाना चाहते हैं आपको जीवन के जादातर ग गोल्स के पीछ में आने वाली बादाओं की भी एक लिस्ट बनाएं क्योंकि बादाओं की लिस्ट बनाने से आप उन्हें हटाने का प्लैन बना सकते हैं जब आप बादाओं की लिस्ट नहीं बनाते तो कई बादाओं जो आपके ध्यान में नहीं रहते अचानक से आपके साम गोल्स में बाड़ते हैं उधारन के तोर पर अगर आप किसी खास एक्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप उसके सिलेबस को छोटे-छोटे हिस्सों में बाड़ते हैं जैसे कि अगर आपके सिलेबस में 16 chapters हैं तो आप किस chapter को कितना समय देंगे यह सब आपको अपने plans में लिखना होगा 7. अपने goals की और पहला कदम उठाने से पहले आपको खुद को अपने goals को करना होगा अपने गोल्स की और पहला कदम उठाने से पहले आपको खुद को अपने गोल्स को करना होगा दोस्तों, विजुलाइजेशन की प्रेकरिया एक बहुत शक्तिशाली प्रेकरिया है जिसे इतिहास के बहुत से सफल लोगों में इस्तमाल किया है फर एक्जांपल, अगर आप अपनी फेवरेट गाड़ी खरीदना चाहते हैं तो आपको मन ही मन में अपने आपको उस गाड़ी को चलाते हुए देखना होगा हर रोज विज्विलाइज करने से आप अपने मन में अपनी फेवरेट गाड़ी को चलाने का एहसास जगाएंगे और जब आप उस दिशा में काम करेंगे तो वही हैसास आपको आपके गोर्स की ओर खीच ले जाएगा 4. Attitude क्या आप जादा दन कमाना चाते हैं और अपनी जीवन का आनद उठाना चाते हैं तनाव को कम करना चाते हैं जादा प्रभावशालिय बनना चाते हैं अच्छी सिहत चाते हैं और दूसरों के साथ अच्छे relation बनाना चाते हैं दोस्तो यह सब पाना आपके लिए संभव है आप यह सब कुछ पा सकते हैं लेकिन उसके लिए जरूरत है सही एटिट्यूड की सही एटिट्यूड का मतलब है सही सोच और दूसरों के साथ आपका सही वहवार आजकल दूनिया के हर देश में बहुत से ऐसे स्कूल हैं जो अलग-अलग तरह के काम सीखने की ट्रेनिंग देते हैं लेकिन सही सोच और सही एटिट्यूड बनाने की ट्रेनिग किसी भी स्कूल में नहीं दी जाती आप तब तक किसी भी काम में आम लोगों से बहतर नहीं कर सकते जब तक उस काम के लिए आपका attitude सही नहीं होगा attitude के बारे में समझने के लिए लेकब Zig Zagler ने हमें एक बहुत अच्छा example दिया है Zig एक बार अपनी गाड़ी से कहीं जा रहे थे तो रास्ते में उन्हें एक road transport company में काम करता हुआ उनका एक दोस दिखाई दिया उन्होंने उसके पास जाकर अपनी गाड़ी रोकी और उसे मिले जिक को अपने उस दोस से मिलकर बहुत खुशी हुई क्योंकि वे स्कूल के बाद काफी समय बाद मिले थे उन्होंने मिलकर एक साथ लंच किया और बहुत सारी बाते की लंच करने के बाद जब वे जाने लगे तो उन्होंने देखा कि उनका एक और दोस जो कि उस transport company का head था वहाँ पर काम देखने आया यह सब देखकर जिक ने अपने पहले दोस से पूचा कि तुम दोनों एक साथ पढ़ते थे और तुमने काम करना भी एक साथ शुरू किया लेकिन वह company का head बन गया और तुम अभे भी उसी position पर काम कर रहे हो तो इस पर उसके दोस ने जवाब दिया कि जब मैंने इस company में काम करना शुरू किया था तो सर्फ यह सोच कर किया था कि मुझे एक गंटा काम करने के 3.50 रुपे मिलेंगे वह दोस्तों आज भी यही सोच कर काम कर रहा था कि जितना वह काम करेगा उसके अनुसार ही उसे पैसे मिलेंगे वही उनका दूसरा दोस्त यह सोच कर काम कर रहा था कि उसे अच्छी तरह से काम करना है और कंपनी के लिए वैल्यूवल बनना है दोस्तों इससे हमें यह पता चलता है कि पहला दोस्त पैसे कमाने के लिए काम कर रहा था और उसका सारा द्यान केवल पैसे कमाने पर था यही उसका एटिटूड था इसलिए वह अपनी कमपने में जादा आगे बढ़ नहीं सका जबकि दूसरा दोस्त यह सोचकर काम कर रहा था कि उसे काम करना है और आगे बढ़ना है इसलिए वह अपना प्यान केवल काम पर रखता था पैसे कमाने पर नहीं और उसके इस एटिट्यूड के कारण उसने तरक्की की और एक दिन वे अपनी कमपनी का हैड बन गया अगर आप भी अपने लाइफ में कुछ करना चाते हैं कोई बड़ा गोल हासिल करना चाते हैं तो आज ही उसके लिए अपना सही एटिट्यूड बनाएं अगर आप काम करने पर ध्यान देंगे और अपना काम करने का एटिट्यूड बनाएंगे तो आप अच्छा काम भी कर पाएंगे और साथ ही साथ अच्छे पैसे भी कमा पाएंगे अच्छा काम करने से आपको तरक्की मिलेगी और एक दिन आप सफलता के शिकर पर पहुंच जाएंगे दोस्तों, अगली बात जो हमें लेखक ने सफल होने के बारे में बताई है वह है काम करना जीवन में सफलता पाने के लिए हमें काम करना होगा जीवन के लिए कोई शौर्टकट नहीं होता इसके लिए लाइफ में कोई भी गोल हासिल करने के लिए काम तुक आपको करना ही होगा आपको लाइफ में वही काम करना चाहिए जिसमें आपका इंटरस्ट हो क्योंकि तब ही आप उस काम को अच्छी तरह कर सकेंगे अगर आप ऐसा काम करने की कोशिश करेंगे जिनमें आपका कोई इंटरस्ट ही नहीं है तो ऐसे काम में आपका दिल नहीं लगेगा और आप बहुत जल्दी ही उस काम से बोर हो जाओगे इसलिए वही काम करें जिसमें आपका इंटरस्ट है और जब आप उसे मन लगाकर करेंगे तो सफलता अपने आप आपको मिलते जाएए सफलता हासिल करने का यही राज है कि आपको खुद कोशिश करनी होगी आप लाइफ में अपने सबसे ज़्यादा फेवरिट काम को चुनिए और अपने लिए फेवरिट गोल सट कीजिए इतना करने के बाद आप अपना फेवरिट काम ढूड़िए आप देखिए कि आपका फेवरिट काम आपको कहां मिलेगा आपका काम आपको इंटरेस्ट पर भी मिल सकता है आपके शहर में भी मिल सकता है और अगर आपके शहर में नहीं है तो आपको देखना होगा कि आपका फेवरिट काम कौन से शहर में मिल सकता है कई पर आपको अपना घर छोड़कर किसी दूसरे शहर में काम करने के लिए जाना पड़ता है गरवालों से गर के आराम से तूर रहना पड़ता है उसके बाद आप अपने फेवरिट काम के लिए खुद को तयार कीजिए और उसमें जुट जाएए दोस्तों इसी तरह से आपको काम में मेहनत करनी पड़ती है तब ही आपको सफलता में लेखक ने हमें इस चैप्टर में यही समझानी की कोशिश किये कि लाइफ में कोई भी बड़ा गोल हासल करने के लिए हमें पूरी मेहनत से काम करना होगा दोस्तों डिजायर का मतलब है किसी गोल को पाने के लिए मन में डीप डिजायर का होना जब आपके मन में कुछ पाने की डीप डिजायर होती है तो आपके रास्ते अपने आप मिल जाते हैं निपॉलियन हील ने भी अपनी फेमस किताब थिंक एंड ग्रो विच में भी पहला चैप्टर डिजायर के बारे में ही लिखाएं दोस्तों कई लोगों में बहुत काबिलियत होती है लेकिन उनके अंदर कुछ बड़ा करने की या कोई बड़ा गोल हासिल करने की डिजायर नहीं होती इसलिए वहें लाइफ में कोई बड़ा गोल हासिल नहीं कर पाते और छोटे मोटे कामें करते रहते हैं दोस्तों, मन में डिजायर होने का एक और फायदा यह है कि जब आपको यह पता नहीं होता कि आप अपने गोल्स को कैसे हासल करेंगे तो अपनी डिजायर के कारण आपको उसे पाने के रास्ते अपने आप मिल जाते है माल लीजिए आप किसी बड़ी कंपनी में इंजिनियर को काम करते हैं काम करना चाहते हैं लेकिन आप वहां तक कैसे पहुँचेंगे इस बारे में आपको कुछ नहीं पता तब आप हर रोच उस कंपनी में काम करने के बारे में सोचेंगे तो धीरे धीरे आपको रास्ते दिखाई देने शुरू होगे आपको Engineering में Admission लेने का कोई ना कोई रास्ता मिल जाएगा अगर आप ठीक से तेयारी करेंगे तो किसी अच्छे Engineering College में आपको Admission मिल जाएगे उसके बाद आपको Engineering में मेहनत करनी होगी और जब आप engineering करते हुए भी उस company में काम करने के बारे में लगातार सोचेंगे और अपने मन में इच्छा रखेंगे तो वो सकता है कि वह company recruit के लिए आपके college में आ जाए अगर वह company आपके college में नहीं आती तो engineering के बार वह काम करने वाला कोई ना कोई वेक्ति आपको ज़रूर मिलेगा जो आपको उस company में hire होने में help करेगा दोस्तो शायद इस समय आपको मेरे इस example पर ज़्यादा यकीन ना हो लेकिन यह example 100% सच है जब आप किसी goals को पानी की अपने मन में इच्छा रखेंगे तो उस तक कहुचने के रास्ते आपको ज़रूर मिलेंगे बस आपको उन रास्तों पर चलने के लिए और महनत करने के लिए खुद को तैयार करना होगा आपका goal बहुत सारे पैसे कमाना बड़ी गाड़ी बड़ा घर खरीदना अपने फेवरेट लाइफ पार्टनर से शादी करना भी हो सकता है आपका goal चाहे जो भी हो आपको उसे हासिल करने के लिए अपने मन में इच्छा रखनी चाहिए और खुद को महनत करने के लिए तैयार करना चाहिए तो दोस्तों आपको ये समरी कैसे लगी ये कमेंट में बताएए और अगली कौन सी बुक समरी चाहिए ये भी सजेस्ट करें थैंक्यू गाइस उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी आपने अब तक हमारे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इमेरिटली चानल को सब्सक्राइब करें जल्दी मिलेंगे और भी बैदर वीडियो के साथ थैंक्यू सो मच